तो गाइस moto edge 40 neo के अंदर भाई एक अपडेट आई है और ये अपडेट भाई 400 कुछ एमबी की थी और हमने इसको किया। काफ़ी सारी एक्सपेक्टेशन थी और काफ़ी सारे आपके सवाल भी थे। मैंने यहाँ पे कम्युनिटी पोस्ट में आप लोगों से पूछा था कि भाई अगर आपके कुछ सवाल हैं तो आप हमें बताइए। तो आप में से कुछ लोगों ने भाई वहाँ सवाल पूछे भी। तो भाई देखो, यहाँ पे मैं बहुत सारी चीज़ें इसके बारे में रिवील करने वाला हूँ आफ्टर अपडेट, खासकर यहाँ पे कैमरा अपडेट के बारे में एंड इवन यहाँ पे जो बैटरी ड्रेन का क्या है हालात, ये भी मैं आपको बताऊंगा। काफी सारे लोगों ने ये भी मुझसे पूछा था कि भाई इसमें बोया का माइक नहीं लगता, तो मैंने स्पेशली उसको भी मैंने यहाँ पे टेस्ट किया। ये सारे ही जो प्रॉब्लम्स है ना इसके अंदर, इन सबको मैंने इस अपडेट के बाद में इसको यहाँ पे बताऊंगा कि कैसा है। पहली बात तो भाई देखो, यहाँ पे जो अपडेट आया था ना, अपडेट के अंदर पहली बात एक एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच का वहां पे ना नाम था लिखा हुआ। इसके अलावा यहाँ पे कुछ स्टेबिलिटी के बारे में लिखा हुआ था कि इसकी जो स्टेबिलिटी है उसको इंप्रूव किया गया है, पर वो जो स्टेबिलिटी है किस सेक्शन में करी गई है, कैमरा में या फिर इसके ना परफॉर्मेंस में, ऐसा कुछ इन्होंने यहाँ पे बताया नहीं। तो भाई मैंने कहा कि चलो भाई फिर तो फुल ऑन ही टेस्ट करना पड़ेगा। तो पहली बात देखो, जो डिस्प्ले थी ना, डिस्प्ले के जो कलर्स वगैरह थे वो वैसे की वैसे ही बने हैं। और हाँ, यहाँ पे एक चीज मेरे को भाई देखने को मिला है कि 144 हर्ट्ज पे जब आप इसको शिफ्ट करते हैं ना, तो मैंने देखा है कुछ एप्लीकेशंस हैं जो कि 144 हर्ट्ज पे चलती नहीं है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे पबजी, पबजी भी भाई 144 हर्ट्ज ही वहां पे शो ऑफ वो कर रहा होता है। यहाँ पे मेरा ऐसा मानना है कि डिफॉल्टली जो गूगल के अंदर डेवलपर मोड के अंदर जो refresh rate को ऑन करने का सेक्शन है ना, वो शायद से इसमें ढंग से वर्क नहीं कर रहा है। क्या है, क्योंकि यहाँ पे पबजी उसको अपना refresh rate घटाना चाहिए था, पर उसमें भी 144 हर्ट्ज शो कर रहा था। ठीक, ये तो भाई प्रॉब्लम थी थी। इसके बाद भाई देखो, ड्यूरेबिलिटी में तो ऑब्वियस सी बात है सॉफ्टवेयर अपडेट से कुछ इसके अंदर होना नहीं है। लेकिन यहाँ पे भाई आ, मैंने सोचा कि क्या पता स्पीकर्स की क्वालिटी में कुछ यहाँ पे चेंजेस हो, थोड़ा सा यहाँ पे लो तो नहीं कर दिया ताकि एकदम स्मूथन यहाँ पे स्पीकर रहे। लेकिन गाइस ऐसा कुछ भी इसके अंदर फिलहाल के लिए देखने को नहीं मिलता है और स्पीकर्स अभी भी वैसे ही लाउड एंड क्लियर है। इसी के ना साथ में गाइस यहाँ पे कई बार लोगों को यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह देखने में थोड़ा ये फोन काफी ज्यादा गर्म होता हुआ मालूम दे रहा था अपडेट से पहले। तो भाई देखो, यहाँ पे अपडेट से पहले और अपडेट के बाद में यहाँ पे तापमान का भी थोड़ा बहुत चेंज आया है, नॉर्थ इंडिया की मैं बात कर रहा हूं तो। लेकिन इसके बावजूद भी मैंने यहाँ पे देखा है कि अभी भी वो हल्की सी यहाँ पे वार्मनेस है, खासकर वीडियोस को प्ले करने में। पबजी में उतनी ज्यादा नहीं आती है, लेकिन वीडियो प्ले करने में अभी भी आ रही है। और हाँ, अगर आप सोशल मीडिया वगैरह चलाएंगे तो उसमें ये चीज देखने को नहीं मिलती है। पता नहीं क्यों यूट्यूब में ही शायद से ये कुछ ज्यादा हीट अप हो रहा है या फिर क्या है बात, लेकिन ये चीज अभी भी मुझे इसके अंदर देखने को मिली है। इसके अलावा कई लोगों ने मेरे से पूछा था कि भाई यहाँ पे बोया का माइक यहाँ पे लगता नहीं है, काम ही नहीं करता। तो मैंने भैया कहा कि चलो इसको टेस्ट भी करते हैं।
तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो भाई मेरे पास ये बोया का माइक है और मेरे पास ये फ़ोन है, ठीक है। ये फ़ोन में मैंने काइन मास्टर को ओपन किया हुआ है और ये भाई कन्वर्टर है 3.5 पॉइंट mm का जैक का, टाइप सी टू 3.5 mm का। ऑब्वियस ही बात है 3.5 mm का जो कन्वर्टर आता है टाइप सी से वो आपको लेना ही पड़ेगा। मेरे पास यार ये वन प्लस का कोई फ़ोन परचेज किया था, उसके साथ में आया था, मैंने वही यहाँ पे इस्तेमाल कर रहा हूँ और उसी से मैं इसको कनेक्ट करके और इसके अंदर मैं दूंगा आवाज़।
तो गाइस यहाँ पे जो पहले वाली साउंड है ना वो है हमारी बोया के माइक की, और ये दूसरी वाली है इसके स्पीकर की, ठीक है। तो मैं सुनाता हूँ, देखिए आपने जो देखा इसके अंदर कितनी ज़्यादा एको है और इसके अंदर बिल्कुल भी एको नहीं है। वो इसलिए था क्योंकि ये हमारा बोया बोया माइक से था और ये वाला हमारा बोया माइक से नहीं था। तो ये समझ में आ गया होगा आपको कि अब ये बोया माइक काम कर रहा है।
तो भैया नेक्स्ट वाली इंप्रूवमेंट और प्रॉब्लम की तरफ बढ़ने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर आप कर लो। आप लोग करते नहीं हो तो मोटिवेशन मिलती नहीं है रेगुलर वीडियोस लेकर के आने के लिए, तो भाई प्लीज़ इतना तो करिए आप सकते हो। और ये वीडियो भाई जिन लोगों को भी फ़ोन चाहिए उनको साथ में शेयर तो करो, इतना तो करिए आप सकते हो ना भाई के लिए, कर दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अब आगे। इसके बाद में कहीं बात कर लेता हूँ इसकी बैटरी ड्रेन की। तो भाई देखो यहाँ पे बैटरी ड्रेन के इशू काफ़ी सारे लोगों को पहले देखने को मिल रहे थे, खासकर जो individual 5G battery drain test था ना, मतलब 5G में अगर आपने यहाँ पे डिवाइस को लगा के रखा हुआ है और रात भर में इसको आइडियली छोड़ देंगे फिर भी इसमें बैटरी ड्रेन देखने को ना मिलता था। तो मैंने कहा सबसे पहले इसी चीज़ का टेस्ट किया जाए। तो जब मैंने इसका टेस्ट किया ना तो भाई देखो मैंने अपडेट से पहले इस डिवाइस को फुल चार्ज किया। फुल चार्ज करने के बाद में मैंने अपडेट किया, अपडेट तक की कोई भी यहाँ पे बैटरी ड्रेन नहीं थी। उसके बाद मैंने दो पाँच छः सात आठ मिनट मैंने यूज़ किया था। बेसिकली मैंने गलती से इंस्टाग्राम मैंने चला लिया था, तो वहाँ पे 97% यानी कि 3% का बैटरी ड्रेन मुझे उस समय देखने को ना मिला था। और बारह बज के आठ मिनट पर मैंने यहाँ पे इसको आइडियली छोड़ दिया। और सुबह जब मैं उठा हूँ, सुबह मुझे यहाँ पे देखने को मिला है कि मेरे फ़ोन में 93% तक की बैटरी थी। तो मतलब कि यहाँ पे 4-5% का ही यहाँ पे बैटरी ड्रेन होता है। और वो भी भाई देखो मैंने दो मैंने अलार्म इसके अंदर सेटअप किए थे तो वो अलार्म भी बजा था। उसके बाद में मुझे इतना यहाँ पे बैटरी ड्रेन होता हुआ नजर आया। मैं इसको बहुत ज़्यादा बैटरी ड्रेन में मैं मानता नहीं। हाँ, अगर आपके एरिया में 5G की प्रॉब्लम है, 5G के सिग्नल उतने ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है, तब कहीं पे आपको यहाँ पे 5G में शायद से प्रॉब्लम हो। भाई मुझे तो अभी तक की ऐसा कोई प्रॉब्लम देखने को मिली नहीं है। और हाँ, मैंने यहाँ पे नॉर्मल यूसेज की भी मैंने अगर बात कर लूँ तो मैंने नॉर्मल यूसेज में मैंने जब यहाँ पे डिवाइस को शाम तक की जब मैंने इसको चलाया तो मुझे काफ़ी ठीक ठाक यहाँ पे बैटरी लाइफ देखने को ना मिली है, जहाँ पे मैंने एक से सवा घंटे के आसपास पबजी टेस्टिंग भी करी है। इवन मैंने यूट्यूब पे वीडियोस भी काफ़ी लंबे समय तक देखा था, उसके बावजूद भी बैटरी ड्रेन का मुझे बहुत ज़्यादा इशू यहाँ पे देखने को नहीं मिला था। लेकिन हाँ, अभी भी मैं यही चीज़ मानता हूँ कि वीवो और आई क्यू क्योंकि उनके अंदर फोर नैनोमीटर के आर्किटेक्चर बेस्ड प्रोसेसर है, तो उनमें आपको बैटरी लाइफ ज़्यादा बेटर देखने को ना मिलेगी as compare to this device. लेकिन इसमें भी बैटरी बहुत ज़्यादा ड्रेन होते हुए मेरे को तो पर्सनली मेरे डिवाइस में नहीं मिली है। तो भाई इसी के ना साथ में परफॉर्मेंस में भी आ जाता हूँ। देखो भाई परफॉर्मेंस का तो देख लो आप एन टू टू बेंचमार्क में कोई बहुत ज़्यादा चेंज आया नहीं है।
सीपीयू थ्रॉटलिंग में भी कोई बहुत ज़्यादा चेंज नहीं यहाँ पे आया है एंड इवन गीक बेंच मार्क में भी। एंड इवन अगर आप स्पीड टेस्ट वगैरह भी करेंगे ना तो भाई स्पीड टेस्ट में पहले भी अच्छा था और अभी भी ये बढ़िया ही परफॉर्म कर रहा है। और कंपेरेटिवली अगर स्टोरेज की रीड एंड राइट स्पीड की मैं बात करूँ तो उसमें भी मुझे खास चेंजेस नहीं देखने को मिले हैं बिफोर एंड आफ्टर। इस सब के साथ में अगर मैं यहाँ पे परफॉर्मेंस में बीजीएमआई की बात कर लूँ तो भाई देखो बीजीएमआई में एक प्रॉब्लम थी, नॉर्मल गेम प्ले तो ठीक ठाक यहाँ पे चलता था स्मूथ में एक्सट्रीम में, लेकिन प्रॉब्लम आती थी जब आप यहाँ पे बहुत सारे एनिमी होते थे वहां पे। तो भाई देखो अभी जब बहुत सारे एनिमी आते हैं उतना ज्यादा लैगीनेस तो नहीं है, लेकिन हाँ अभी भी थोड़ा बहुत स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट है और आप इसको कंपीट नहीं आप करवा सकते हैं डायमेंसिटी 7200 वाले प्रोसेसर्स के फोन के साथ में, जैसे कि मैं iQOO Z7 Pro की बात कर रहा हूं या फिर Vivo T2 Pro की बात कर रहा हूं, उसके अंदर आपको ज्यादा स्टेबल परफॉर्मेंस अभी भी देखने को मिलेगी बीजीएमआई के अंदर। इसी के बाद अगर मैं कैमरे की बात कर लूं तो कैमरे में कुछ इंप्रूवमेंट आए हैं या फिर नहीं, तो भाई देखो यहाँ पे मैंने काफी सारी फोटोज वगैरह क्लिक करी हैं। इसके साथ में देखो अल्ट्रा वाइड में तो कई बार यहाँ पे ये काफी अच्छी फोटोज को क्लिक करता है जहां पे सेचुरेशन को बहुत ज्यादा बढ़ाता नहीं है, लेकिन जो प्राइमरी सेंसर है उससे जब भी आप फोटोज फोटोज आप लेंगे तो भाई सेचुरेशन बहुत ज्यादा बढ़ती है। इवन अगर लो लाइट में भी देखेंगे तो लो लाइट में भी वैसा ही परफॉर्म कर रहा है जैसे कि पहले ये ना परफॉर्म करता था। लेकिन अभी भाई नॉर्मल जो डे लाइट है ना उसमें भी गाइस मुझे बहुत ज्यादा कोई इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिला है। कई बार यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट बहुत ज्यादा करता है और हाँ कई बार यहाँ पे सेचुरेशन रखता है, कई बार नहीं भी। और इनका जो यहाँ पे नॉर्मल मोड, नेचुरल मोड और एनहांस मोड है ना वो तो भाई पहले भी वर्क नहीं करता था और आज भी वर्क नहीं करता है। पता नहीं इन लोगों ने लेकर के क्यों आए, केवल लोगों को बेवकूफ जो है ना बनाने के लिए ये सारी चीजें। तो भाई ओवरऑल अगर मैं बताऊं कैमरा में कुछ इंप्रूवमेंट मुझे देखने को मिला तो नहीं। तो देखा जाए तो इंप्रूवमेंट देखने को मिला कहाँ है भाई, केवल जो सिक्योरिटी पैच है बस वही अपडेट हुआ है, बाकी इसके अलावा मुझे कोई खास इंप्रूवमेंट देखने को मिला नहीं है। और हाँ इसका एक मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ एक ऐसे डिवाइस के साथ में जो कि 144 हर्ट्ज की refresh rate के साथ में आता है और वो डेफिनेटली इसको कम्पीट कर सकता है हर एक चीज़ में, ना ही सिर्फ परफॉर्मेंस में बल्कि कैमरा में भी। तो भाई उसकी मैं बात करूंगा कल के ना वीडियो में। लेकिन अगर आपको ये वाली वीडियो आज पसंद आई हो तो प्लीज भाई वीडियो को करिएगा लाइक और सब्सक्राइब करके भाई जाइएगा, बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है ऐसे और भी कंटेंट आपके लिए लेकर के आने के लिए।